Hello guys, welcome back to BR SONAM GK STUDY. आज हम लोग भारत के पड़ोसी देश के बारे में 16 क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि सभी एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। ठीक है, तो हमारा पहला क्वेश्चन है डुरंड रेखा, कौन सा रेखा? एक सेकेंड देखिए, डुरंड रेखा किन दो देशों को विभाजित करता है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अफगानिस्तान और पाकिस्तान को डुरंड रेखा दो देशों में विभाजित करता है। याद रखिएगा, डुरंड रेखा किस देशों को विभाज मतलब विभाजित करता है दो भागों में? तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस देश की थल सीमा निम्नलिखित में से किस देश की थल सीमा भारत के साथ नहीं जुड़ी हुई है? आपका सही उत्तर हो जाएगा option number C, Sri Lanka. Sri Lanka देश की थल सीमा भारत से नहीं जुड़ी हुई हुई है। This is very important question. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इंडोनेशिया इंडोनेशिया दुनिया का सबसे बड़ा देश है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, द्वीप देश। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूटान का साम्राज्य क्या है? भूटान का साम्राज्य डैश हिमालय में स्थित है। तो this is very important question, ये बार बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पूर्वी पूर्वी हिमालय में स्थित है। तो आपसे इस प्रकार से पूछा जाएगा कि भूटान का साम्राज्य किस मतलब किस हिमालय में स्थित है, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा पूर्वी हिमालय में। नेक्स्ट, कोलंबो किस देश की राजधानी है? This is very very important question, VVI question. Colombo किस देश की राजधानी है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा option number D, Sri Lanka. Colombo किस देश की राजधानी है? तो श्रीलंका। ऐसे पूछा जाएगा श्रीलंका की राजधानी कहाँ है, तो कोलंबो। I hope कि आपको समझ आ रहा होगा। नेक्स्ट, उस desh ka naam बताइए जिसकी मुद्रा जिसकी मुद्रा का नाम रुपया नहीं है। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा option number D, Myanmar. Next, श्रीलंक श्रीलंकन, यहाँ पे गलत लिखा है, श्रीलंका होगा।
चलिए, राष्ट्र की पहली राजधानी कौन सी थी? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? Option number C, Anuradhapura. क्या हो जाएगा? अनुराधापुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान की राजधानी का नाम बताइए। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा option number B, Allahabad, Islamabad, sorry Islamabad. Pakistan की राजधानी कहाँ है ऐसे पूछा जाएगा तो आपका सही उत्तर हो जाएगा option number B, Islamabad. This is very important question. चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे का हमारा क्वेश्चन है, इनमें से किस देश में सबसे छोटे सिक-, सबसे छोटे सिक्कों को सिक्कों को पैसे नहीं कहा जाता है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, श्रीलंका। छोटे सिक्कों को पैसे नहीं कहा जाता है, श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन, माले किस देश की राजधानी है? तो माले किस देश की राजधानी है? आपका सही उत्तर हो जाएगा option number C, Maldives. Next question, Bhutan की राष्ट्रीय भाषा के रूप में जानी जाती है क्या? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जोख जोगखा जोगखा, इसको जो जोगखा पढ़ेंगे। ओके, नेक्स्ट, निम्नलिखित खेलों में से कौन सा खेल म्यांमार का राष्ट्रीय खेल माना जाता है? This is very important for SSC exam. तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चिनलोन चिनलोन। नेक्स्ट, भारत से थाईलैंड हाईवे किस देश से होकर गुजरता है? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, म्यांमार देश से होकर गुजरता है। नेक्स्ट, जामदानी बुनाई की पारंपरिक कला की शुरुआत कहाँ से हुई? आपका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, बांग्लादेश से हुई, बांग्लादेश से हुई। नेक्स्ट, बांग्लादेश की संसद में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी है? This is very important for SSC CGL. आपको पता है कि पिछले एग्जाम से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, इस कारण से मैं पिछले एग्जाम का भी क्वेश्चन आप लोगों को बताती हूँ। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, option number A.
नेक्स्ट, श्रीलंका की संसद में कितने सदस्य हैं? जैसे VVI question for SSC CGL 2019 का क्वेश्चन है ये। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 225। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ताकि और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में प्रेस करें ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आपके पास है। भैया सब्सक्राइब करना ना भूलना, ओके। और इसी तरह की gk क्वेश्चंस मैं आपके लिए लाते रहूँगी, हर एक एग्जाम के लिए क्वेश्चंस लाते रहूँगी। आप लोग मेरे वीडियो पे बने रहें। Bye bye, tata, see you, next video में मिलते हैं।